Normalization के दो इंपॉर्टेंट मेथड्स को पहले हम समझते हैं, फिर देखते हैं कि किस तरीके से ये डेटा को नॉर्मलाइज करते हैं। और इनकी दोनों की जो नाम है बेसिकली मैं आपको L one and L two normalization के बारे में बताता हूँ। L1 क्या होती है और L L2 क्या होती है, इन दोनों को हम पढ़ते हैं पहले, कोडिंग के थ्रू देखते हैं एंड then इसकी समझ ईजिली आ जाएगी। यहाँ पे अगर गौर करें तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ normalization. Normalization के हम मेथड्स देखते हैं, L1 and L2 को समझते हैं। अगर मैं यहाँ पे सिंपली L2 normalization को कॉपी करूँ तो हमारे पास प्री प्रोसेसिंग के अंदर नॉर्मलाइज़र मौजूद है जो डेटा के ऊपर, यानी कि कोई भी डेटा हो हमारा उसके ऊपर लगेगा। ये हमारा डेटा है, 111 पहली रो में है, 110 दूसरी में है एंड 100 तीसरी में। हमने L2 normalizer इस पे लगाना है विच इज़ दिस वन, और ये क्या करेगा, हमारे डेटा को नॉर्मलाइज करके कुछ इस तरीके से प्रिंट कर देगा। अब अगर आप गौर करें तो हमारे पास डेटा जो है 111 की बजाय यहाँ पे point five seven, point five seven, point five seven हो गया, 110 की बजाय यहाँ पे हो गया point seven zero, point seven zero और यहाँ पे टोटल 1 हो गया। तो अगर आप यहाँ पे गौर करें, हमारे पास वैल्यूज़ जो हैं पूरी रो में कितनी हैं उसकी बेस पे ये डेटा को normalization को कैलकुलेट करता है। और अगर इसको हम और भी समझना चाहें तो कुछ इस तरीके से देख सकते हैं L2 normalization को। L2 normalization क्या करती है, मैं अगर इसको थोड़ा सा जूम इन करूं, L2 normalization rescales each sample row to have unit norm, ठीक है। This type of normalization is often used when dealing with the text data. क्यों हम यूज करते हैं इसको जब हम टेक्स्ट डेटा के ऊपर काम करेंगे? तो L2 normalization is calculated, ये कैसे कैलकुलेट होगी? स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट लेना है of the sum of the squared vector values. ये जो वैल्यूज है ना, इनके सम का स्क्वायर रूट लेना है, ठीक है। सो उसकी बेस पे आपकी वैल्यू आ जाएगी सिंपली, ठीक है। लेकिन हम कोडिंग के थ्रू नॉर्मलाइजर यूज करके इसको यूटिलाइज कर लेंगे। L2 normalizer इसे बोलते हैं और ये टेक्स्ट डेटा पे होता है। एनएलपी जब हम पढ़ेंगे मैं इसको और भी डिटेल में आपको समझाने वाला हूँ, बट अभी के लिए आप ये देख लें कि हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या करता है, वो ये करता है कि L2 norm is calculated as the square root of the sum of squared vector values, ठीक है। Sum of squared vector values का स्क्वायर रूट लेके वो वैल्यू हमारे पास आ जाती है। अब अगर हम देखें दूसरी L1 normalization, वो क्या करती है, उसकी एग्जाम्पल के साथ हम यहाँ पे देखते हैं।
L1 normalization also rescales each sample but with a different approach. इसमें डिफरेंट अप्रोच क्या है, ये इंश्योर करता है sum of the absolute value is one in each row. हर रो का जो सम है वो एक हो जाएगा। The L1 norm is calculated as the sum of the absolute vector values. इसको देखने के लिए हम सिंपली ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हैं, और अगर आप गौर करें तो हमारे पास हर रो का सम वन हो जाएगा। ठीक है, अब आप अगर गौर करें जो स्टैंडर्डाइजेशन थी या हमने डिफरेंट किस्म की ट्रांसफॉर्मेशन देखी थी, उसके अंदर वैल्यूज़ सारी की सारी एक ही दफ़ा चेंज हो रही हैं। यहाँ पे इंडिविजुअल वैल्यूज़ ऐसे चेंज हो रही हैं कि उनका सम वन हो रहा है एल वन के अंदर। अगर आप गौर करें यहाँ पे वन वन ज़ीरो है तो ये तीनों को जमा करेंगे तो एक होगा रो वाइज जमा करने से। इसी तरीके से अगर यहाँ पे आप देखें तो दोनों को जमा करेंगे तो रो होगा, तीसरा तो वैसे ही ज़ीरो है, ये एक था तो ये एक सीधा सीधा आ गया। तो ये हमारे पास log normal, sorry L one and L two normalization है, which is very common in many methods. और फिर आपके पास दो और किस्म की normalization आती हैं, जिनमें जो पहली है that is called as Z score normalization. Z score normalization, इसके अंदर क्या होता है, जो स्टैंडर्ड स्केलर मैंने आपको बताया था वही यूज होता है, स्टैंडर्ड स्केलर, यानी कि स्टैंडर्ड स्केलर जी स्कोर की बेस पे आपके डेटा को स्केल कर देता है। सेकंड आपके पास है मिन मैक्स normalization, इसके लिए मिन मैक्स स्केलर यूज होता है। तो जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि जब आप normalization की बात करते हैं तो अक्सर औकात जब आप डेटा को स्केल करते हैं ना तो आपका डेटा नॉर्मलाइज भी हो जाता है। नॉर्मलाइज से मुराद उसकी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन आ जाती है। लेकिन लिटरल मतलब normalization का ये है कि जब आप इंडिविजुअल वैल्यू को डील करते हैं। अब एक और एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ लॉग ट्रांसफॉर्मेशन की। लॉग ट्रांसफॉर्मेशन क्या होती है, पहले तो हम लॉग को देखते हैं। लेट्स सी, मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पे अगर मैं गूगल पे जाऊँ तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ लॉग टू ऑफ एक सौ अठहत्तर, ठीक है, वो कितना होगा, वो है जी सेवन पॉइंट फोर सेवन, यानी कि एक सौ अठहत्तर का अगर मैं लॉग टू लेता हूँ वो सेवन पॉइंट फोर सेवन है। लेकिन अगर मैं इसी तरीके से लॉग टू ऑफ सत्रह सौ अस्सी लेता हूँ, इसका लॉग है, लॉग टू है टेन पॉइंट सेवन, यानी कि मैंने दस गुना कीमत बढ़ा दी, लेकिन लॉग टू की वैल्यू सिर्फ तीन पॉइंट्स बढ़ी है। समझ आई बात की? मिसाल के तौर पे चलें मैं आपको दोबारा समझाता हूँ। लॉग ऑफ से फॉर एग्जांपल सेवन, लॉग ऑफ सेवन कितना है, अगर गौर करें पॉइंट एट फोर है। लॉग ऑफ सेवेंटी कितना है, 1.84 है क्योंकि एक गुना बढ़ गया। लॉग ऑफ 700 कितना है, अब आप चेक करें 2.84 है, यानी कि वन वन वैल्यू बढ़ रही है। लॉग ऑफ 7000 कितना है, मैं वैल्यू बढ़ा रहा हूँ थाउजेंड्स में, हंड्रेड्स में, लेकिन यहाँ पे पॉइंट्स के पहले बढ़ रही है, ठीक है, यानी कि इंटीजर्स बढ़ रहे हैं। So this is the power of log transformation कि आप बड़े वैल्यूज़ का लॉग ले लें तो वो इंडिविजुअल वैल्यू को छोटा बना देता है। जैसे लॉग 2 लें अगर, लॉग 2 ऑफ 7000, ये था जी लॉग, लॉग ऑफ 7000। अगर आप लॉग 2 ऑफ 7000 लें तो इसकी वैल्यू आपके पास 12 आती है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप लॉग 10 ऑफ 7000 लेंगे तो इसकी वैल्यू आपके पास 3.84 आ जाएगी। So you have to think about that कि लॉग किस वैल्यू का लेना है, लॉग 10 क्या होता है, लॉग 2 क्या होता है, ये दोनों चीज़ें आपके माइंड में होनी चाहिए। और ये बेसिक मैथमेटिक्स है, आप इसको पढ़ के आगे देख सकते हैं। आपने देखा कि मैंने लॉग लिया तब भी मेरे पास 3.845 आ रहा है, अगर मैं लॉग 10 लेता हूँ तब भी मेरे पास 3.845 आ रहा है। So you can have a look कि लॉग और लॉग 10 किस तरीके से हमारे पास आ रहा है। By the way log transformation कुछ इस तरीके से हमारे पास काम करती है और आपको लॉग ट्रांसफॉर्मेशन के लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पे लॉग ट्रांसफॉर्मेशन लिखें और आप एनपी की कमांड यूज़ करके लॉग ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर आप लगा सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ दो libraries, import pandas as P D, sorry for that, import pandas as P D and then import numpy as N P, सिर्फ दो, import numpy as N P, ये सिर्फ दो लाइब्रेरीज मैंने इंपोर्ट की हैं। एग्जाम्पल डेटा सेट बनाते हैं, example data set with skewed values हम बनाते हैं, क्योंकि स्क्यूड वैल्यूज मैंने क्यों बोला है, उसकी रीज़न ये है कि हमने ऐसा डेटा सेट बनाना है जो बहुत ही खींचा हुआ हो। और इसके लिए मैं D F is equal to dictionary में बनाता हूँ और यहाँ पे वैल्यूज़ लिख देता हूँ, वैल्यूज़, और वैल्यू में लिख देता हूँ मैं 1, 5, 10, 20 और इसी तरीके से मतलब बढ़ाता जाता हूँ। अच्छी खासी हैवी किस्म की मैंने बढ़ा दी वैल्यूज़, और इसको मैं D F is equal to P D dot data frame के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, जो हम पहले से करते आ रहे हैं। तो ये हमारे पास डेटा बन गया। और डेटा हमारे पास कैसा आ रहा है, अगर मैं डेटा डिस्प्ले करूँ the data looks like this. आप देखें 1, 5, 10, 20, 50, 100, ये डेटा स्क्यूड है। स्क्यूड डेटा क्या होता है मैं अभी आपको समझाता हूँ। स्क्यूड डेटा ये होता है कि जब आप उसे प्लॉट करें ना, let me see, S N S dot hist plot और, uh, लेट्स सी, तो ये डेटा इस तरीके से आपके पास आता है कि एक चीज़ बहुत बड़ी है लेकिन दूसरी वैल्यूज़ बहुत कम आपके पास हैं। अगर आप के डी देखें, अपने हाथ से ड्रॉ करें तो पहली वैल्यू से ऐसे कुछ नीचे को आपके पास लाइन आएगी। सो ये डेटा मैंने स्क्यू डेटा इस वजह से आपको बताया। अब ये क्या करना है, हमने इस डेटा को कन्वर्ट करना है लॉग ट्रांसफॉर्मेशन में। लॉग ट्रांसफॉर्म करने के लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे उसी डेटा को लॉग ट्रांसफॉर्म करना है डी एफ के अंदर लॉग ट्रांसफॉर्म्ड लॉग वैल्यू आपने यूज़ करना है N P dot log D F का वैल्यूज़। तो लॉग टेन या लॉग सेम चीज़ है जैसे मैंने आपको दिखाया, और इसके बाद D F dot head use कर लेंगे एंड here you go. अब आप वैल्यूज़ देखें, जो वैल्यूज़ पहले इतनी बड़ी थी हमने उनको लॉग ट्रांसफॉर्म कर दिया है and the values look like this. मैं इसका हेड नहीं लेता बल्कि इसको पूरी की पूरी वैल्यूज़ को शो करवाता हूँ लाइक दिस। तो ये है जी डेटा, वन को उसने ज़ीरो कर दिया, फाइव को वन पॉइंट सिक्स नाइन। अब, अब आप देखें कि आपकी वैल्यूज सारी की सारी छोटी वैल्यूज़ में आ गई हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे तसव्वुर करें कि ये दस, ये बल्कि एक लाख लिखा हुआ है, हंड्रेड थाउजेंड, और एक यहाँ पे लिखा है, एक से वन हंड्रेड थाउजेंड का डिफरेंस कितना बड़ा है। लेकिन जब हम लॉग वैल्यूज़ देखते हैं तो ज़ीरो से लेके ये eleven point five one two nine two five में है। सो इसका मतलब कि हमने वैल्यूज़ को बिल्कुल एक छोटे स्केल पे ले आए, ठीक है। तो इस तरीके से हम लॉग ट्रांसफॉर्म कर दिया किसी एक डेटा को। अब अगर आप गौर करें, अगर मैं इसका एस एन एस डॉट, बल्कि मैं यहाँ पे कहता हूँ फॉर, हमने बनाना है जनाब hist plot for column in D F dot columns, S N S dot hist plot, सभी का बना दो और मुझे दिखा दो। लेट्स सी हमारे पास कोई फ़र्क भी आता है कि नहीं आता। ये ना हो कि लॉग ट्रांसफॉर्म सही तरीके से हुआ ही ना हो। अब आप देखें ये डेटा था, हमने सिर्फ लॉग ट्रांसफॉर्म किया, ये डेटा हो गया, ठीक है। सो लॉग इस वजह से लिया जाता है ताकि हम एक डेटा को नॉर्मलाइज कर सकें। ऑब्वियसली ये डेटा बहुत छोटा है तो इस वजह से हमें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन सही तरीके से नज़र नहीं आएगी, बट जब डेटा आपका बहुत बड़ा हो then you can convert that data और आउटलायर्स को देखने के लिए आप लॉग ट्रांसफॉर्मेशन उसकी कर सकते हैं। And this is how you can actually normalize your data और अपने डेटा को नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशंस की तरफ लेके जा सकते हैं। अब आपको समझ आ गई होगी कि नॉन पैरामेट्रिक डेटा को जब हम ट्रांसफार्मर यूज़ करते हैं तो उसको नॉर्मल वैल्यूज़ की तरफ ले जाते हैं, और इसी तरीके से स्टैंडर्ड स्केलर क्या होता है कि बड़ी वैल्यूज़ को स्केल में ले आए। लॉग ट्रांसफॉर्मेशन क्या करती है, ये कोई हमारे पास डिफाइंड स्केल नहीं होता, लेकिन ये वैल्यूज़ को छोटा कर देती है और वो स्केल ज़ीरो से बीस, तीस, चालीस यहाँ पे जाता है, इससे ज़्यादा नहीं जा सकता। लेकिन मिन मैक्स स्केलिंग में ज़ीरो से वन हो जाता है, स्टैंडर्ड स्केलिंग में माइनस थ्री से प्लस थ्री, और मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर में माइनस वन से प्लस वन, रोबस्ट स्केलर में भी माइनस वन से plus one, and it depends कि आपके पास डेटा किस तरह का आ रहा है। जो स्केलिंग होती है उसमें जो सेंटर है स्टैंडर्ड स्केलिंग में ज़ीरो होता है, इर्द गिर्द माइनस प्लस एंड प्लस थ्री होता है, माइनस थ्री एंड प्लस थ्री होता है, यानी कि डेटा एक्चुअली ज़ीरो के अराउंड आ जाता है, ठीक है।
मिन मैक्स स्केलर में ज़ीरो से स्टार्ट होता है and these kind of opportunities help you to transform your data और उसके ऊपर Machine Learning मॉडल को ट्रेन करने के लिए आपको हेल्प आउट करता है। एक लास्ट एग्जांपल आपको देता हूँ, अगर आप इस तरह की वैल्यूज़ पे मॉडल को ट्रेन करेंगे ना, which is really big value और उसका डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, तो मॉडल साहब नाराज़ हो जाएंगे कि ये तो पैटर्न ही नहीं नज़र आ रहा, इतनी बड़ी वैल्यू है। इसी वजह से हम लॉग ट्रांसफॉर्म करते हैं डेटा को, ठीक है, लाइक दिस, ताकि हमारे पास करीब करीब आ जाए वैल्यू। इसी वजह से स्केल करते हैं। दीज आर द थिंग्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है Machine Learning के अंदर और डेटा प्री प्रोसेसिंग के अंदर। समझ आ गई है? लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, कर देंगे तो अच्छी बात है।